नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा 2024 यानी कि नीट यूजी 2024 परीक्षा इस वर्ष 5 मई 2024 को आयोजित की जाएगी। इसमें देश भर के लगभग 20 लाख बच्चे शामिल होंगे। लेकिन इस परीक्षा के रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख यानी कि 9 मार्च आने के पहले ही 8 मार्च से ही साइट का सर्वर डाउन हो चुका है। हेल्पलाइन नंबरों पर फोन लगाने पर भी कोई मदद नहीं कर पा रहा है, जिससे रजिस्ट्रेशन न हो पाने के कारण कई लोग परेशान हो रहे हैं। भारत में डॉक्टर की डिग्री हासिल कर पाना आसान नहीं है। इसके लिए कठिन मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम पास करना पड़ता है। बारहवीं के बाद एमबीबीएस करने के इच्छुक स्टूडेंट्स के लिए नीट यूजी परीक्षा में सफल होना अनिवार्य है। नीट यूजी 2024 परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया वैसे तो 9 फरवरी को शुरू हो चुकी है। इसका अंतिम दिनांक 9 मार्च आने के पहले ही रजिस्ट्रेशन होना बंद हो चुका है। 9 मार्च इसके रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि है, लेकिन इसके दो दिन पहले से ही साइट चलना बंद हो गई है और इस पर दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर लोगों की कोई मदद ना कर पाने के कारण स्टूडेंट ही नहीं बल्कि उनके पेरेंट्स भी काफ़ी परेशान हैं। कुछ लोगों ने अपना नाम ना छापने की शर्त पर बताया कि इस परीक्षा में ज़्यादातर वही बच्चे शामिल होते हैं जो कि बारहवीं कक्षा में रहते हैं। एक ओर अभी बारहवीं बोर्ड की परीक्षा चल रही है, दूसरी ओर इस परीक्षा के रजिस्ट्रेशन की तारीख भी दे दी गई थी, जिसके कारण ज़्यादातर लोग इस बार नीट का रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाए थे। कई लोग ऐसे थे जिन्हें भरोसा था कि वह अंतिम दिनों में अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करवा लेंगे, लेकिन अब साइट ना चल पाने के कारण ऐसे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कुछ लोगों ने बताया कि सर्वर की इतनी अधिक परेशानी है कि इससे मोबाइल पर आने वाले ओटीपी तक नहीं आ रहे हैं। अगर यह सर्वर काम नहीं करता है तो इस बार काफ़ी स्टूडेंट यह परीक्षा नहीं दे पाएंगे।